नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है aanworld news network में। दोस्तों, ऐसे पार्टनर सावधान हो जाएं क्योंकि आज का टॉपिक है माइक्रो चीटिंग, जो माइक्रो चीटिंग को अंजाम दे रहे हैं। दरअसल दोस्तों, ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि प्यार में मिले धोखे पर आधारित कई सीरियल्स, पिक्चर्स, खबरें और कहानियां आपने खूब पढ़ी, देखी और सुनी होंगी। वहीं आप सभी चीटिंग तो समझते ही होंगे। जी हाँ, चीटिंग मतलब धोखा देना। तो क्या आप माइक्रो चीटिंग के बारे में जानते हैं? क्या ये शब्द आपने पहले कभी सुना है? दरअसल लोगों को इस बात का पता ही नहीं चलता कि वो अपने पार्टनर के साथ इस तरह की चीटिंग भी कर रहे हैं, जिसे माइक्रो चीटिंग का दर्जा दिया गया है। जी हाँ, दरअसल यहाँ बात रिश्ते के प्रति आप कितने लॉयल हैं इसकी हो रही है। जी हाँ, माइक्रो चीटिंग करने वाला व्यक्ति अपने पार्टनर की तुलना में रिश्ते के प्रति कम ईमानदार होता है। कुल मिलाकर एक कमिटेड इंसान का रुझान पार्टनर के अलावा किसी और की तरफ बढ़ने लगता है, तो यह असल में माइक्रो चीटिंग का ही एक प्रकार है। इसमें व्यक्ति किसी कमिटेड रिश्ते को खराब नहीं करना चाहता, बल्कि वह कोई गुपचुप सा रिश्ता बनाता है किसी और व्यक्ति के साथ। एक और बात, अपने बीते कल के किसी रिश्ते में इंटरेस्ट दिखाने लगे, तब वो अपने पार्टनर से माइक्रो चीटिंग कर रहा होता है। दरअसल परेशानी की बात यह है कि इस चीटिंग का खुलासा कम ही हो पाता है। तो अब आप ये समझ गए होंगे कि माइक्रो चीटिंग होती क्या है। धोखे के इस रूप को समझने के लिए आपको कुछ बातों को नोटिस करना पड़ेगा, जैसे कि ऐसे में पार्टनर्स के बीच झगड़े काफ़ी बढ़ जाते हैं। वहीं ऐसे लोग अपने एक्स को स्टॉक करते हैं, मतलब माइक्रो चीटिंग करने वाले लोग अपने एक्स को सोशल मीडिया पर स्टॉक करते हैं और कई बार उनसे संपर्क करने की कोशिश भी करते हैं। ऐसे लोग अक्सर इवेंट्स में अकेले जाना भी पसंद करते हैं। जी हाँ, उनके फ़ोन पर डेटिंग ऐप्स का होना भी इसका ही एक सबूत है। व्यक्ति सारे दिन फोन पर रहता है, अपने पार्टनर को टाइम ना दे फ्री होने पर भी। भैया दाल में तो कुछ काला है। अगर ऐसा है तो ऐसा करने वाले पार्टनर को बात करके आप समझाएं, आप कह दें कि प्लीज़ माइक्रो चीटिंग बंद करें, not good for our relationship. दोस्तों, कैसा लगा आपको ये टॉपिक कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिलहाल इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार।